आप सबों का ITI फिटर क्लास में स्वागत है। मैं Niranjan Kumar आप सभी का स्वागत करता है। तो आइए आज हम सीखेंगे types of belts and fasteners, इसके बारे में आप लोग जानेंगे। आज हम लोग जो सीखेंगे इसके बारे में क्या-क्या सीखेंगे, इस लेसन के अंत में हम लोग क्या-क्या जानेंगे, क्या-क्या सीखेंगे। Name the different types of belts, यानी बेल्ट के विभिन्न प्रकारों को जानना। Name the different types of belt, यानी बेल्ट के विभिन्न प्रकारों को जानना। State the belt tension, belt tension को बताना। State method of adjusting belt tension, belt tension को कैसे एडजस्ट करना है उसके विधियों को बताना। Name the different types of belt fasteners, और विभिन्न प्रकार के जो बेल्ट के फास्टनर होते हैं उसके नाम को बताना। तो आइए चलते हैं, हम अपने टॉपिक पर चलते हैं कि name the different types of belt, यानी बेल्ट के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। Basically five types of belt are used for the transmission of power, यानी शक्ति के संचालन में, पावर ट्रांसमिशन में मुख्यतः यानी मूल रूप से पांच प्रकार के बेल्ट का, पांच प्रकार के बेल्ट का उपयोग किया जाता है। पावर ट्रांसमिशन के लिए मुख्यतः पांच प्रकार के मूल रूप से उपयोग किया जाता है। उनमें से फ्लैट बेल्ट है, V belt and multiple V belt, ribbed belt, toothed और टाइमिंग बेल्ट, लिंक बेल्ट। सबका फिगर में दिया हुआ है और अलग-अलग फिगर में, जैसे मान लिया कि ये जो है फ्लैट बेल्ट है, ये इस प्रकार का बेल्ट भी बेल्ट है, इस प्रकार का बेल्ट मल्टीपुल भी बेल्ट है और इस प्रकार का बेल्ट रिब्ड बेल्ट है और इस प्रकार के बेल्ट टूथ और टाइमिंग बेल्ट है और इस प्रकार का बेल्ट लिंक बेल्ट है। तो आइए शुरू से एक एक करके जानते हैं कि फ्लैट बेल्ट क्या है। फ्लैट बेल्ट लेदर और कैनवास के बने होते हैं। कैनवास के बने बेल्ट अत्यधिक मजबूत होते हैं। इस बेल्ट का क्रॉस सेक्शन आयताकार होता है। जब दो पुलियां अधिक दूरी पर हों तब फ्लैट बेल्ट का प्रयोग किया जाता है। इसका साइज बेल्ट यानी पट्टे की चौड़ाई व मोटाई से लिया जाता है। वैसे तो फ्लैट बेल्ट रबड़ और कॉटन तथा नायलॉन और कॉटन को मिलाकर के भी बनाई जाती है। इसका प्रयोग नमी वाले स्थान पर किया जाता है। नायलॉन कॉटन के पट्टे अधिक लोड व हाई स्पीड के लिए प्रयोग किए जाते हैं। V belt and multiple belt. V belt and multiple belt. V belt machine को चलाने के लिए भी बेल्ट का प्रयोग किया जाता है। इसे कम दूरी के लिए प्रयोग किया जाता है। इसका क्रॉस सेक्शन अंग्रेजी के भी आकृति का होता है। इनका प्रयोग भी ग्रुप पुलियों में किया जाता है। भी बेल्ट मजबूत होता है। भी बेल्ट के अंग्रेजी के अक्षरों ए बी सी डी तथा ई से दर्शाया जाता है, जैसे A thirty six comma B fifty nine comma C thirty seven इत्यादि। इसका अर्थ है ए साइज की भी बेल्ट जिसके भी की ऊपरी चौड़ाई तेरह एम एम और मोटाई आठ एम एम और कोण चालीस डिग्री का होता है। इसकी परिधि छत्तीस डिग्री है जो अंदर का घेरा होता है। रिब्ड बेल्ट, रिब्ड बेल्ट आइए जानते हैं रिब्ड बेल्ट क्या है। रिब्ड बेल्ट, यह बेल्ट फ्लैट बेल्ट के समान ही होता है, लेकिन इसमें एक तरफ रिब्स बनी होती है। रिब्स यानी धारीदार बना होता है, यानी झिर्रियाँ वाली पुलियों में इसमें इसका प्रयोग किया जाता है, यानी झिर्रियों वाली पुलियों में इसका प्रयोग किया जाता है। रिब्स, रिब्ड बेल्ट यानी झिर्रीदार बेल्ट होता है, इस पर धारीदार बेल्ट होता है जो पुलियों में ठीक ठीक उसके ग्रुप में बैठ करके और इसका प्रयोग किया जाता है। टूथड और टाइमिंग बेल्ट, टूथड और टाइमिंग बेल्ट, इस बेल्ट में एक तरफ दांत बने होते हैं। इसका प्रयोग पुल्ली के बजाय गियर पर किया जाता है। इसमें स्लिपेज नहीं होती है, यानी स्लिपेज की संभावना बहुत कम होती है, नहीं के बराबर, और इसे टाइमिंग बेल्ट भी कहा जाता है।
Link belt. Link belt में यह छोटे छोटे टुकड़ों को जोड़कर बनाई जाती है, इसे लिंक बेल्ट कहते हैं। आइए चलते हैं, ये तो टाइप्स थे, टाइप्स ऑफ बेल्ट था और इसके प्रकार के बारे में विभिन्न प्रकारों को हमने जाना कि फ्लैट बेल्ट क्या है। फ्लैट बेल्ट अधिक दूरी के लिए प्रयोग किया जाता है। भी बेल्ट जहाँ कम दूरी हो वहाँ उसका उपयोग किया जाता है। रिब्ड बेल्ट जहाँ झिर्रीदार पुलियाँ हैं वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। टूथड और टाइमिंग बेल्ट जिसमें गियर हो, गियर पर उपयोग किया जाता है और इसमें स्लिपेज की संभावना कम होती है। लिंक बेल्ट, लिंक बेल्ट यानी छोटे-छोटे टुकड़ों को बना करके इसका प्रयोग किया जाता है। अब चलते हैं types of fasteners. Types of fastener के बारे में जानते हैं कि कौन-कौन से फास्टनर हैं। Wire type belt fastener, wire type belt fastener, wire type belt fastener का उपयोग लाइट ड्यूटी मशीन के लिए किया जाता है। जैसा आप चित्र में देख रहे हैं कि इसका उपयोग जो है लाइट यानी हल्की मशीन के लिए, हल्की मशीन में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है लेग्रेले टाइप बेल्ट फास्टनर, जो आप फिगर तीन में देख रहे हैं, ये लेग्रेले टाइप बेल्ट फास्टनर का है और इसका उपयोग हैवी मशीनों के लिए किया जाता है, यानी इसका उपयोग हैवी ड्यूटी मशीन में किया जाता है। लेग्रेले टाइप का जो उपयोग होता है, लेग्रेले टाइप बेल्ट फास्टनर का जो उपयोग होता है हैवी ड्यूटी मशीन में किया जाता है। नेक्स्ट आइए Jackson type belt fastener. Jackson type belt fastener में आप फिगर में देख रहे हैं, इसका भी उपयोग मीडियम ड्यूटी मशीन में किया जाता है। जैसा कि फिगर में आप देख रहे हैं कि इसका उपयोग medium type medium duty machine में किया जाता है। Crescent plate belt fasteners, crescent belt, crescent plate belt fastener medium duty machine में उपयोग किया जाता है। यह Jackson type belt fastener के समान ही होता है, जैसा कि आप फिगर पाँच में देख रहे हैं कि यह जैक्सन टाइप बेल्ट फास्टनर के समान ही होता है और इसका उपयोग मीडियम ड्यूटी मशीन में किया जाता है। Belt fasteners alligator type. Alligator type fasteners are used in joining belt for industrial purposes. The belt fasteners is made of steel sheets conforming to IS 5013 to 1973. The pins shall be made from mild steel wire conforming to IS Indian, Indian standard 280 to 1972. Belt fasteners are shown in figure 6 and the position of the pin in a joint is illustrated in figure 7. जैसा कि आप फिगर में फिगर में देख रहे हैं कि एलिगनेटर टाइप बेल्ट फास्टनर जो होता है, बेल्ट फास्टनर स्टील सीट तथा पिंस इसके जो बने होते हैं माइल्ड स्टील तार की बनी होती है। इस प्रकार के एलिगनेटर बेल्ट फास्टनर का उपयोग औद्योगिक उद्देश्यों के लिए किया जाता है। यह वीडियो इसका स्पेसिफिकेशन है और इसका स्पेसिफिकेशन भारतीय मानक संस्थान द्वारा किया गया है। The fastener designation and pin size, thickness of belt and other dimensions are given in the table as per IS 5593 to 1980 द्वारा किया गया है। जैसा आप पिक्चर में आप देख रहे हैं तो उसके अनुसार ये स्पेसिफिकेशन यानी भारतीय मानक संस्थान द्वारा पारित है और इसके अनुसार सभी जगह इसका मान्य होता है। ये टेबल में आप देख रहे हैं कि fastener designation, thickness of belt, metal thickness sheet, point depth, approx overall width, approx overall depth T minimum, width of bar prong, pitch of prong, मतलब आप डिफरेंट टाइप का इसमें देख रहे हैं और उसी के अनुसार मार्केट में भी इसका अवेलेबल रहता है, मार्केट में भी उपलब्ध रहता है और वहाँ से आप लेकर के अपना औद्योगिक क्षेत्र में इसका अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलेंगे।